तो पूर्वी जर्मनी और पश्चिमी जर्मनी जब एक हो सकते हैं, दक्षिण और उत्तरी वियतनाम जब एक हो सकते हैं, तो भारत और पाकिस्तान क्यों नहीं एक हो सकते? सुनने में ये कितना अच्छा भी लगता है, दिल को सुकून भी देता है, सोचकर ही बड़ा अच्छा लगता है कि ऐसा हुआ तो आप भी कराची, लाहौर बिना किसी वीजा के बहुत ही आराम से घूमने जा सकेंगे। बॉर्डर पर ये जो आए दिन गोलियां चलती रहती हैं, जो आतंकी भारत में घुसपैठ करने की कोशिश करते रहते हैं, ये सब भी बंद हो जाएगा। क्रिकेट में जो तनातनी देखने को मिलती है, जैसे कि क्रिकेट का मैच ना हो बल्कि कोई युद्ध भूमि हो, वो तनातनी भी खत्म हो जाएगी। इमरान खान, वसीम अकरम सब भारत के हो जाएंगे, वैसे ही जैसे अदनान सामी हो चुके हैं। आतिफ असलम पर से भी बैन हट जाएगा, खूब गाने सुनने को मिलेंगे। लेकिन बड़ा सवाल ये है, ये सब होगा कैसे? तो पिछले कुछ वर्षों से अखंड भारत की बात हमने आपने कई बार सुनी है, बार बार बयान दिए जाते हैं, सपने भी दिखाए जाते हैं, संकल्प भी लिए जाते हैं कि एक दिन पाकिस्तान के कब्जे वाला कश्मीर ही नहीं, पूरा पाकिस्तान भारत में मिल जाएगा। अखंड भारत का कॉन्सेप्ट, यहां समझने वाली बात यह है कि हालांकि राइट विंग का है, लेकिन बात देशभक्ति से भरी होती है तो कोई ज्यादा सवाल नहीं उठाता है। लेकिन आज हम ये सवाल जरूर उठाएंगे और पूछेंगे कि ये सब होगा कैसे। अखंड भारत की बात इस बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कही, और जैसा कि मैंने आपसे पहले ही कहा, यह पहला मौका नहीं जब इस तरह की बात कही गई हो। इस मुद्दे पर बात करने के लिए कई खास मेहमान हमारे साथ होंगे, भारत से भी और सीमा पार से भी। लेकिन जो बात और जो सवाल बार-बार उठ रहा है वो ये है कि अखंड भारत क्या एक हकीकत में तब्दील हो सकता है, या ये फिर एक सपना भर है जिसे बार-बार नेता दिखाते आए हैं, इस पर बयानबाजी करते आए हैं। और जो वेस्ट में या फिर वियतनाम का जो एग्जाम्पल है, चाहे वो जर्मनी का एग्जाम्पल हो या वियतनाम का एग्जाम्पल हो, इन उदाहरणों के माध्यम से एक सपना दिखाते आए हैं कि भारत और पाकिस्तान एक क्यों नहीं हो सकते, जब ईस्ट जर्मनी और वेस्ट जर्मनी एक हो सकते हैं, जब वियतनाम ऐसा कर सकता है तो फिर भारत और पाकिस्तान के केस में ऐसा क्यों नहीं हो सकता। हालांकि अगर दोनों ही मुल्कों का कंपैरिजन किया जाए तो दोनों मुल्कों के बीच, दोनों ही देशों के बीच जमीन आसमान का फासला है, चाहे वो इकोनॉमी के फ्रंट पर हो, चाहे वो जो डेवलपमेंट के इंडिकेटर्स हैं उस पर हो, ह्यूमन राइट्स की आप बात कर लीजिए, या फिर आप बात कर लीजिए जो भारत है वो दुनिया की फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है और पाकिस्तान जो कि पूरे तरीके से कंगाल, और इसके लिए कहीं ना कहीं पाकिस्तान खुद जिम्मेदार, जिस तरह से आतंक को पालने पोसने का काम उसके द्वारा किया गया है। और जब अखंड भारत की बात की जा रही है तो बार बार पीओके, पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर की भी बात की जा रही है, जिसे लेकर सिर्फ भारत ही नहीं सीमा पार से भी आवाजें उठी हैं। पीओके में रहने वाले जो लोग हैं, निवासी हैं या फिर जो एक्टिविस्ट हैं, वो भी इस बात को बार बार उठाते आए हैं कि उन्हें भारत के साथ रहना है और भारत को इस दिशा में एक बड़ा कदम उठाना चाहिए। लेकिन आज ये बहस हम आपके लिए क्यों लेकर आए हैं, जल्दी से इस रिपोर्ट के माध्यम से आपको समझाते हैं।
लेकिन जो आरएसएस की कल्पना है, क्या वही बीजेपी का, प्रधानमंत्री मोदी का भी एजेंडा है? या फिर अखंड भारत की बात पाकिस्तान पर कूटनीतिक दबाव बनाने और राजनीतिक बढ़त लेने की रणनीति भर है? इसका जवाब पिछले कुछ वर्षों के राजनीतिक बयानों में ढूंढा जा सकता है। एक नहीं, कई बार सरकार के मंच से ये साफ संकेत दिए गए कि पाकिस्तान को भारत में मिलाने की इच्छा है। अक्सर अखंड भारत की बात सीधे सीधे ना कहकर पाकिस्तान के हाल फिलहाल के हिस्सों को एड्रेस करके ही कही गई। सुनिए।
इसलिए एग्रेसिव हूं कि जम्मू एंड कश्मीर के पीए को, को आप भारत का हिस्सा नहीं मानते हो क्या? एग्रेसिव ना हो, जान दे देंगे इसके लिए। क्या बात कर रहे हो आप? एग्रेसिव होने की क्या बात कर रहे हो?
अरे बात होगी अब तो पाक अधिकृत कश्मीर पर बात होगी बहनों भाई, और किसी मुद्दे पर बात नहीं हो।
इन बयानों को थोड़ा दम तब मिलता है जब पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर में आजादी की और भारत के साथ मिलने की आवाजें जोर पकड़ती हैं। अखंड भारत के कॉन्सेप्ट को तब भी जोर मिलता है जब बलूचिस्तान और सिंध में पाकिस्तान से आजादी की मांग उठती है, भारत को पुकारा जाता है।
आर पार जोड़ दो, करगिल रोड खोल दो, आर पार जोड़ दो, करगिल रोड खोल दो, आर पार जोड़ दो, करगिल रोड खोल दो।
लेकिन अखंड भारत के इस शोर में कुछ सवालों के उत्तर अभी किसी के सामने नहीं। सवाल जो प्रैक्टिकल हैं, एकदम सीधे सपाट हैं कि इतनी बड़ी आबादी कल को भारत के साथ मिल जाए तो साथ रह पाएगी। धर्मों का अभी से टकराव है तो तब क्या होगा? भारत के हिस्से में तरक्की है, खुशहाली है, नौकरियां हैं, अवसर हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान में जो कुछ है वो इसका उलट है। तो क्या भारत पाकिस्तान से विरासत में मिली ये बदहाली का बोझ उठा पाएगा? अगर हाँ, तो फिर ये अखंड भारत किस तरह का होगा? Bureau report, Bharat express.
और हमारे साथ संजीव उनियाल जी हैं, राइट विंग थिंकर हैं। संजीव उनियाल जी, बड़ा सवाल यही है, अखंड भारत की जब बात की जाती है और बार बार इस तरह के स्टेटमेंट्स आए हैं, क्या ये एक सपना भर है या इसे हकीकत में तब्दील करने का कोई प्लान भी है?
देखिए आदित्य, 370 35 ए, क्या ये सपना था? इसको सपना माना जाता था बहत्तर साल के उस युग में, जबकि एक कॉलोनाइज्ड मानसिकता की एजुकेशनल पॉलिसी के साथ हमारी हिस्ट्री में हमें घुट्टी की तरह पिला दिया गया था कि हमारे ऊपर मुगलों ने राज किया था, अंग्रेज हमारे ऊपर आधिपत्य जमा के बैठे हुए थे। परंतु देखिए क्या विल पावर थी और क्या कर दिखाया इस सरकार ने 370 35 ए के साथ, कैसे पछाड़ करके एक मिनट में धाराशाही कर दिया उसको। जब लोग कहते थे ट्रिपल तलाक, अरे अछूता है, उसको टच मत करिए, परंतु उसको एकमात्र तरीके से और कॉन्स्टिट्यूशन का एस्टैब्लिश करते हुए क्या
नहीं सर, एक सेकेंड, एक सेकेंड सर, एक सेकेंड, एक सेकेंड, संजीव उनियाल जी, संजीव उनियाल जी, जब आप आर्टिकल 370 की बात करते हैं तो आप इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं। यहां पर जब आप पाकिस्तान की बात करते हैं तो आप एक और सोवरेन स्टेट की बात करते हैं, दोनों में फर्क है। अब जब आप ये कह रहे हैं कि हकीकत हो सकती है, ये मुमकिन हो सकता है, तो मैं जाऊंगी, मैं चा-, ये चाहती हूं आज आप दर्शकों को बताएं कि ये कैसे मुमकिन होगा।
देखिए, अगर कोई नेता अगर कभी भाषण में ऐसी बात कहते हैं तो वो उनकी वैचारिक एक दृष्टिकोण का पार्ट एंड पार्सल हो सकता है। और अदिति हिस्ट्री जानती है, आप तो बहुत पढ़ी लिखी हैं, हिस्ट्री को अच्छे से जानती हैं, आपके दर्शक भी उसी स्तर के हैं, जिस स्तर का जो एंकर होता है उस स्तर के उसके दर्शक होते हैं। करोड़ों दर्शक अदिति को जानते हैं, वो जब भी जुड़ते हैं क्योंकि वो जानते हैं कि आज ये अगर हम मैप को देखें तो अखंड भारत क्या है और आज पाकिस्तान की स्थिति क्या है। अगर आप देखें प्रिज्यूमेबली, अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन की बात करती हैं तो कॉन्स्टिट्यूशनली ये कहीं 35 से 370 है, कहीं कॉन्स्टिट्यूशन में तो कहीं पार्लियामेंट, कहीं पार्लियामेंट में राज्यसभा में तो नहीं उठाया गया ना ये विषय। ये तो एक नेता ने अपनी बात में कही है, तो अगर मैं उसको पुष्टि करूं उसकी, तो मैं कहता हूं कि अखंड भारत का एक नक्शा लगभग यहीं से सारी कंट्रीज निकली है। अफगानिस्तान को आप देख लीजिए, हमारे यहां से निकला हुआ एक जो है राज अपने अपने राष्ट्र है, आप हिस्टोरिकल उसके ट्रूथ में चलिए, गांधार जिसे कहा जाता थे। और अगर आप देखें श्रीलंका को, अगर आप देखें, ये तो सारे राष्ट्र मानते हैं। इसीलिए मुझे लगता है कि अगर अखंड भारत का एक सपना सिर्फ पाकिस्तान को लेके परिपूर्ण करने की, बांग्लादेश तो बहुत बाद में आजाद हुआ, तो ये मुझे लगता है कि कोई अभी आज लगता है अतिशयोक्ति लग रही है आपको, पर आने वाले समय में जो जिस तरह से भारतवर्ष की इकोनॉमी है, 5 ट्रिलियन इकोनॉमी और पांचवा सबसे जबरदस्त अर्थव्यवस्था के साथ ऊपर निकल कर आया है, 220 करोड़ लोगों को कोविड के इंजेक्शन लग, वैक्सीनेशन फ्री में लगा दिए, 80 करोड़ लोगों को लगातार आप जो है राशन दे रहे हैं 3 साल तक के लिए, तो वहां भुखमरी हो रही है। वहां पेट्रोल देखिए क्या स्टेज है। अभी श्रीलंका का क्या हाल हुआ, श्रीलंका ने कहा कि हमारी सबसे ज्यादा मदद करने वाला अगर कोई देश है तो भारतवर्ष है। इसी तरह मुझे लगता है नेपाल ने भी कई बार ये कहा, नेपाल तो आज भी हमारी संस्कृति सभ्यता से निकला हुआ देश माना जाता है और है भी, और वही जो है हिंदू राष्ट्र की अगर कोई संकल्पना लेके अगर इस तरह की बात करता है तो मुझे लगता है कि आज की डेट में अदिति को ये सपना लगता होगा, सुनहरा अच्छा सपना है हम सबको, हिंदू राष्ट्र में रहने वाले लोगों को, पर आने वाले समय में ये चरितार्थ हो जाएगा, मुझे ऐसा लगता है।
नहीं, बिल्कुल। और अभी आप फाइव ट्रिलियन डॉलर्स की बात कर रहे थे, फाइव ट्रिलियन डॉलर्स की इकोनॉमी बनने के लिए भी भारत को थोड़ा सा सफ़र तय करना है। और uh, मैं आपसे ये समझना चाह रही हूँ, जो हमारे दर्शक हैं, जब अखंड भारत की बात की जाती है, मैंने आपसे वही रोड मैप समझने की कोशिश की। अखंड भारत की जब बात की जाती है तो अखंड भारत का कॉन्सेप्ट तो काफी फैला हुआ है, उसमें सिर्फ पाकिस्तान नहीं है, उसमें दूसरे देश भी हैं।
तो धीरे धीरे रेमना धीरे सब कुछ होए, माली सींचे सोर घड़ा, ऋतु आए फल होए। पूरे साल माली लगा रहता है, परंतु जब ऋतु आती है, पानी तो लगातार देता है, ऋतु आने पे नहीं देता। इसी तरह अगर हम एक एक बूंद करके सागर बनता है, तो अगर इच्छा शक्ति हो तो आज अगर किसी कंट्री की ये स्थिति हो गई है कि उसको ब्लैक, आप देखिए कि उसकी स्थिति क्या है, सोशियो इकोनॉमिक पोजीशन उसकी इतनी खतरनाक है, लोग उसके साथ नहीं है, तो अगर वो दोबारा से हमारे साथ सम्मिलित होना चाहेगा तो क्या आप मना करेंगे क्या? आपके मानचित्र को लोग तो कब्जा करते हैं जबरदस्ती।
नहीं नहीं सर, आप होना चाहेगा तो अभी तो होना चाहेगा वाली जो आपने बात कही संजीव उनियाल जी, क्या वो कह रहा है क्या वो होना चाहता है?
चाइना देखिए, चाइना तो
वो तो लगातार आपके यहाँ आतंक का सामान भेजता है, वो तो लगातार आपके यहाँ आतंकी भी भेजता है, वो दुनिया भर के मंचों पर आपके प्रधानमंत्री, हमारे प्रधानमंत्री से लेकर सबके प्रधानमंत्री, भारत के प्रधानमंत्री से लेकर जो अलग दूसरे भारत के जो विकास के भी काम हैं उन पर सवाल उठाता है, वो भारत को आतंकी ब्रश से पेंट करने की कोशिश करता है।
नहीं, वो क्यों कहेगा, वो क्यों कहेगा?
तो ये तो उसका प्रोपेगेंडा, दुष्प्रचार लगातार जारी है।
देखिए आदित्य, इसमें दो आपको स्कूल ऑफ थॉट दिखेंगे। एक वो लोग जो कि यहाँ पर राज करते हैं पाकिस्तान में, और एक वो लोग जिनके दिलों में उस देश के प्रति क्या है, क्या भावना है। और आपने देखा है कि मिलिट्री से चलने वाली इनकी सरकारों का सारी हिस्ट्री ट्रैक रिकॉर्ड आप जानते हैं। तो अगर वो ऐसा कर रहे हैं तो उनको अपना शासन चलाना है, टेररिस्टों से और मिलिट्री की हुकूमत से कोऑर्डिनेशन करके वहां के राजनेता अपनी राजनेतागिरी की रोटी सेकते हैं। तो ये सारा जो मिक्सचर है वहां के आम जनता को बिल्कुल पसंद नहीं है। आम जनता को वहां की क्या चाहिए वो देखते हैं कि हमारे भाई चाचा ताऊ जो कि हिंदुस्तान में है उनकी क्या पोजीशन है, भारतवर्ष में वो कितनी चौड़े हो के आपकी पैनल में अभी देखिए वो मोदी और योगी को गाली देने लगते हैं, पर उनकी स्थिति क्या है? अहमदियों की 11 मस्जिदों को तहस नहस कर दिया, हिंदुओं के साथ जो होता है होता है। तो वहां पर तो ऐसी दुर्दशा है मुस्लिम्स की हिंदुओं की तो छोड़ दीजिए, हिंदुओं, जैनों और जो अपने सिख बंधुओं बांधवों की तो छोड़ दीजिए, वहां पे मुस्लिम्स की इतनी बुरी स्थिति है कि उनको अंदर से, मतलब मेरा कहने का मतलब जो समाज में जो उनका मानसिकता चल रही है और जो वो दिखाने के लिए बाहर से राजनेता दिखाते हैं, वो there is a hell of the difference, उसमें बहुत बड़ा गैप है, बहुत बड़ा वैक्यूम है। और उसी वैक्यूम को अखंड भारत की वो शाश्वत शक्ति भरती है जो कि वैक्यूम को फिल करती है। उस वैक्यूम को फिल करने का काम अखंड भारत का वो सपना जो आपको लगता है जब वो चरितार्थ होगा तो वैक्यूम भरेगा और वहां के लोग हमारे साथ मिलके, मुझे ऐसा लगता है, it's too early to say, अभी लगता है कि बहुत अर्ली है ये, पर ऐसा समय आ जाएगा। विश्व गुरु की तरफ हम बढ़ रहे हैं, विश्व गुरु का सपना भी हम इसी तरह संजो के और स्थापित कर पाएंगे अपने आप।
तो आप ये कह रहे हैं कि भारत का विश्व गुरु बनने का सपना और अखंड भारत, ये दोनों अलाइंड हैं।
हाँ भाई, विश्व गुरु क्या होता है? विश्व गुरु वो होता है जो गुरुता, जिसमें गुरुता का अनुभव हो, जिसमें दादागिरी ना हो, जो आंखें ना दिखाता हो, जो जबरदस्ती दूसरे की जमीन पे कब्जा ना करता हो, परंतु अपने ज्ञान से अपनी चक्षु को खोल के अगर किसी पड़ोसी को, जो कि हमारे बीच में से निकला हुआ मेरा भाई अलग हो जाता है, उसको जरूरत है, तो गुरु जो है वो उस तरह की चीज करता है कि उसके पास इतनी शक्ति होती है कि उसको डाइजेस्ट करता है, उसको अपने साथ लेने की मादा रखता है। परंतु अगर कोई उसको तंग करता है तो उसके पास वो शक्ति भी होती है जिससे कि वो उसकी रक्षा भी कर सकता है।
ठीक है, आप यहाँ पर ये जो पूरा कॉन्सेप्ट है इसे बहुत डिटेल में डिस्क्राइब कर रहे हैं।
तो यही मुझे लगता है कि विश्व गुरु का वो जो सपना है,
अब मैं आपसे अगला सवाल ये पूछूंगी, जब आप अखंड भारत की बात करते हैं, और ये पहला मौका नहीं है जब इस तरह से अखंड भारत की बात कही गई है, इससे पहले भी बार बार ये बात कही गई है, तो जब इस कॉन्सेप्ट की बात की जाती है तो कोई तो एक टाइमलाइन होगी जहन में कि भाई ये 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 हमारा टाइम, ये हमारी टाइमलाइन है, ये वर्ष है, 2050 है, अगली सदी है, कोई तो एक टाइमलाइन होगी।
अदिति, टाइमलाइन कॉर्पोरेट वर्ल्ड के लोग जिसमें आप लोग काम करते हैं वहां होता है, या चुनी हुई सरकारों की पंचवर्षीय योजना होती है, या वो मोदी जी जिस तरह से बात करते हैं उनका सपना होता है 2024 तक 5 ट्रिलियन इकोनॉमी। तो टाइमलाइन आपने बिल्कुल ठीक कहा, परंतु एक सोशल ऑर्गेनाइजेशन के लिए या सामाजिक काम करने वाले लोगों के लिए टाइमलाइन कुछ नहीं होता, निरंतर कार्य करते रहते हैं। मैं एक छोटी सी बात कहता हूं, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के मैं अध्ययन करता हूं। 1925 में जब डॉक्टर हेडगेवार ने 1925 में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना की तो उस टाइम कोई सपना नहीं रखा कि भाई हम बावन अनुसांगिक संगठन चलाएँगे, हमें बैन कर दिया जाएगा तो हम उसका रूप दोबारा से कैसे बनाएँगे। और एक बार तो शुरुआत में उन्होंने सोचा था कि हम पॉलिटिकल साइड नहीं जाएँगे, परंतु जब द्वितीय सरसंघ चालक जी ने देखा कि इमरजेंसी में हमारे 2200-2300 कार्यकर्ताओं को अंदर कर दिया गया इंदिरा गांधी जी द्वारा, तो उसके बाद उनके मन में आया कि नहीं, अपने पक्ष को रखने के लिए भी कोई ना कोई पॉलिटिकल लेजिस्लेचर्स जो हैं वो अपने पक्ष को रखने के लिए आने चाहिए। तो इसीलिए उन्होंने अटल बिहारी वाजपेयी, श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाते जो प्रचारक थे उनको भारतीय जनता उस टाइम जनसंघ का निर्माण हुआ तो अपना विचार रखने के लिए वहां भेजा। परंतु ऐसी योजना के साथ डॉक्टर हेडगेवार ने पाँच लोगों के साथ नागपुर में शाखा नहीं की थी, जिसको लोग कहते हैं कि शायद आज राष्ट्रपति भी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के विचारधारा के हैं, आज प्रधानमंत्री तो हैं ही राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के, आज 22 स्टेटों में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के जो प्रधान, जो स्टेट में जो है चीफ मिनिस्टर्स हैं। तो ऐसा टाइमलाइन तय करना मुझे लगता है कि किसी भी सोशल ऑर्गेनाइजेशन के लिए बहुत मुश्किल होता है और रखना भी नहीं चाहिए, क्योंकि सामाजिक चेंज है, उसमें कोई भी टाइमलाइन नहीं हो सकता। किसी कार्यान्वित करने के लिए, किसी कॉर्पोरेट वर्ल्ड के लिए तो हो सकता है कि आदिति को एक टारगेट दिया गया है कि भाई आपको 20 करोड़ लोगों को आज आपका प्रोग्राम देखना है।
नहीं नहीं सर, लेकिन अगर अगर किसी बात को, अगर किसी प्लान को एग्जीक्यूट करने के लिए सर दो बातें होती हैं सर, सुनिए ध्यान से, गोल, सपने जो हैं अगर उनमें गोल्स ना हो और उन्हें लेकर प्लान ना हो तो वो सिर्फ सपने होते हैं। तो इसीलिए मैं आपसे जो मैंने शुरुआत की थी जिस पॉइंट के साथ कि कोई टाइमलाइन होती है, कोई एक्शन प्लान होता है।
देखिए, मैं एक छोटी सी
और यहाँ पे बहुत इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट था, अभी थोड़ी देर पहले हमने अपने दर्शकों को दिखाया था, राम माधव का वो स्टेटमेंट था, एक बार फिर से उसे स्क्रीन पर ले आए। उन्होंने इस बात को बार बार उठाया कि कैसे जब दो जर्मनी एक हो सकता है। देखिए मैं स्टेटमेंट दोबारा से पढ़ देती हूँ। आरएसएस को यकीन है कि भारत के जो हिस्से 60 साल पहले राजनीतिक कारणों से अलग हो गए थे वो फिर से एक साथ होंगे और अखंड भारत का निर्माण होगा। आगे राम माधव ये भी कहते हैं कि इसके लिए किसी युद्ध या फिर किसी समझौते की जरूरत नहीं पड़ेगी। देखिए आरएसएस का सदस्य होने के नाते मैं ये यकीन से कह रहा हूं, इसके लिए किसी युद्ध या समझौते की जरूरत नहीं। और फिर वो ये कहते हैं जब दो जर्मनी और वियतनाम एक हो सकते हैं तो भारत और पाकिस्तान एक क्यों नहीं हो सकते। ये बात राम माधव यहां पर कर रहे हैं। इसके अलावा मोहन भागवत क्या कह रहे हैं कि 20 से 25 साल में भारत फिर से अखंड भारत होगा। हम मिल, अगर हम सब मिलकर इस कार्य की गति बढ़ाएंगे तो 10 से 15 साल में भारत अखंड भारत बन जाएगा, इसे रोकने वाला कोई नहीं होगा और जो इसके रास्ते में आएगा वो मिट जाएगा। वैसे तो संतों की ओर से ज्योतिष के अनुसार 20 से 25 साल में भारत फिर से अखंड भारत होगा, ये बात कह रहे हैं मोहन भागवत, सरसंघ चालक हैं आरएसएस के, और ये 14 अगस्त 2022 का उनका स्टेटमेंट है। और साथ ही वो ये भी कहते हैं जो इसके रास्ते में आएगा वो मिट जाएगा। तो ये जब इस तरह के स्टेटमेंट्स आते हैं, इसीलिए मैं ये सवाल पूछ रही हूँ कब तक होगा।
अब योगी आदित्यनाथ ने क्या कहा? श्री अरविंद ने पाकिस्तान के बारे में स्पष्ट घोषणा की थी कि आध्यात्मिक जगत में पाकिस्तान कोई वास्तविकता नहीं है, जिसकी वास्तविकता नहीं है तो गनीमत समझिए वो पाकिस्तान जितने दिन रहेगा धरती पर बोझ बना रहेगा, ये बात उन्होंने कही। और साथ ही उन्होंने कहा अखंड भारत बनकर रहेगा, एक दिन ऐसा होना ही है। ये हम आपको उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का स्टेटमेंट यहाँ पर दिखा रहे हैं, जिसमें वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान की कोई वास्तविकता नहीं है और जितनी जल्दी पाकिस्तान खुद को भारत के अंदर समाहित कर दे उतना ही उसके हित में ये होगा। तो एक नहीं बल्कि हमने तीन स्टेटमेंट्स, हालाँकि ये तीन अलग-अलग तारीखों पर आए स्टेटमेंट्स हैं संजीव उनियाल जी, इसीलिए मैंने आपसे जो कहा बिना एक्शन प्लान के, बिना गोल्स के अगर कोई बात की जाती है तो वो सपना होती है, सुनहरा सपना कह लीजिए, खाली सपना कह लीजिए। लेकिन दो देशों की, अगर भारत और पाकिस्तान की जर्नी का कंपैरिजन किया जाए, उन्नीस सौ सैंतालीस दो भारत के दो टुकड़े कर दिए गए और पाकिस्तान वजूद में आया, लेकिन दोनों देशों का जो सफर रहा, और यहाँ पर सिर्फ मैं इकोनॉमिक फ्रंट की बात नहीं करूंगी, आर्थिक मंच पर बात नहीं करूंगी, सिर्फ सामाजिक तौर पर भी बात नहीं करूंगी, राजनीतिक तौर पर भी, जहां भारत को मदर ऑफ डेमोक्रेसी कहा जाता है, the largest democracy in the world है भारत, वहीं पाकिस्तान में फौज ने कितना तख्ता पलट किया और पिछले पचहत्तर वर्षों की बात की जाए तो वहां लोकतांत्रिक व्यवस्था का किस तरह से मर्डर किया गया है, हत्या की गई है, वो भी किसी से छिपा नहीं है। तो दो ऐसे कॉन्सेप्ट जो अलग पॉलिटिकल आइडियोलॉजी में यकीन रखते हैं, जिनकी जर्नी, जिनका सफर एकदम अलग रहा है, उनका साथ आना किस तरह से मुमकिन है?
अदिति, मैंने जो आपने प्रश्न पूछा और फिर आपने राम माधव जी को और सरसंघ चालक जी को कोट किया, साथ में योगी जी को भी कोट किया, तो क्योंकि मैं देख नहीं पाया था पहले, तो मुझे लग रहा है कि मैंने भी लगभग वही लाइन पे जवाब दिया आपको। अब सिर्फ टाइम जो आपने बताया टाइम लाइन कब तक, कितने टाइम में, तो मुझे लगता है कि सरसंघ चालक जी ने दस पंद्रह वर्ष बोला, राम माधव जी ने बीस पच्चीस वर्ष बोला मोटा मोटी, और योगी जी तो ये भी कह रहे हैं कि जितनी जल्दी हो सके। तो आ, मुझे लग रहा है कि आपने दो बातों को कहा, टाइमलाइन तो मैंने आपको क्लियर किया कि मुझे लगता है कि टाइमलाइन कोई सोशल ऑर्गेनाइजेशन फिक्स नहीं करती है, कॉर्पोरेट वर्ल्ड करता है, परंतु हाँ क्या मोड ऑफ ऑपरेंडी रहेगा, क्या उसका प्लान रहेगा जो आपने कहा उसका, तो उसके लिए तो शायद कुछ ना कुछ प्लान अपने को परफेक्ट बनाना, अपने घर को ठीक से चलाना और अपने पड़ोसियों की यथासंभव मुसीबत आने पे मदद करना और वहां पर डेमोक्रेटिक वैल्यूज को, अपने कॉन्स्टिट्यूशन को फलीभूत रखना, यही सब कुछ करना भर की जरूरत होती है अगर किसी राष्ट्र को स्ट्रांग होना होता है। और मुझे लगता है कि उस सबके लिए हम सब करबद्ध हैं, कर्म पर उसी राज्य को लेकर, उसी बहत्तर वर्षों को लेके एक पर्टिकुलर सरकार कितना खतरनाक और किस तरह का कार्य करती रही, परंतु एक सरकार के आठ नौ वर्षों में क्या कर डाला। उन्हीं लोगों के साथ हमारे 120 करोड़, 130 करोड़, 140 करोड़ लोगों को देखिए, चाहे वो स्पोर्ट्स का हो, चाहे वो फार्मर्स का हो, चाहे वो विद्यार्थियों का हो, चाहे वो मिलिट्री का हो, चाहे वो आम समाज का हो, सरकारी कर्मचारियों का हो। आप डेवलपमेंट को देखिए तो उन्हीं लोगों के बीच में जब एक सरकार पॉजिटिव आती है तो उनके मन में एक मन में विश्वास भरती है। उस विश्वास के कारण राष्ट्र जो है फलीभूत होकर सशक्तिकरण की तरफ जाता है। और आप देखिए, administration runs through strictness, strictness की वजह से जब आप स्ट्रांग होते हैं तो आपके पास आसपास जो कमजोर शक्तियां होती हैं, पाकिस्तान भी हो सकता है, कोई और भी हो सकता है, वहां के लोग आपके साथ जुड़ना चाहते हैं। वहां के लोग कहते हैं देखिए अगर शासन करना है और अगर कहीं जाना है तो आप इनके साथ जाइए। तो मुझे लगता है कि अगर उनको ओपन कभी मिलेगा और कुछ चीजें ऐसी डेवलपमेंट होंगी तो वो जरूर वहां के लोग भारतवर्ष के साथ, शक्तिशाली आदमी के साथ हर व्यक्ति रहना चाहता है, जुड़ने की कोशिश करेंगे।
तो आप कुल मिलाकर ये कहना चाह रहे हैं कि जहां पर शांति और समृद्धि होती है, जहां पर अमन चैन होता है, जहां पर कानून का राज होता है, लोग उसकी तरफ आकर्षित होते हैं। यहाँ पर कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग डेटा है जो मैं अपने दर्शकों के साथ शेयर भी करना चाहती हूँ, क्योंकि इकोनॉमी की बात की जा रही है, समृद्धि की बात भी अभी की जा रही है। यहाँ पर अगर इकोनॉमी के लिहाज से बात की जाए तो 2020 में जहां भारत की इकोनॉमी जो थी वो 5.7 टाइम्स थी पाकिस्तान के, वो अब नाइन टाइम्स है पाकिस्तान के। ये समझने वाली बात यहाँ पर है, जिस समृद्धि का जिक्र यहाँ पर किया जा रहा था। लोकतांत्रिक परंपराओं के लिहाज से भी बात की जाए, सरकारों के लिहाज से भी बात की जाए, जैसे कि मैंने पहले भी कहा, मानवाधिकारों के लिहाज से बात की जाए या फिर दुनिया में स्टैंडिंग के लिहाज से बात की जाए, पाकिस्तान भारत के करीब नहीं आता है। पाकिस्तान लगातार भारत के खिलाफ दुष्प्रचार करता है, लेकिन बावजूद उसके दुनिया उसे सुनती नहीं है। खुद पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने ये बयान दिया था कि कैसे जब वो किसी को फोन करते हैं तो उनकी कंगाली की हालत ये है और उन्हें लेकर अविश्वास की हालत ये है कि जब वो किसी को फोन करते हैं तो सामने वाला नेता, सामने वाले वर्ल्ड लीडर्स ये सोचकर डर जाते हैं कि अब ये पैसा ही मांगेंगे, अब ये कर्ज मांगेंगे। और ये एक इमेज पाकिस्तान की बन चुकी है। यहां पर समझने वाली बात यह भी है कि पाकिस्तान की इकोनॉमी का ये हाल हुआ क्यों, पाकिस्तान तक मदद पहुंचाना दूसरे देशों ने बंद क्यों कर दिया। पाकिस्तान तक मदद पहुंचाना दूसरे देशों ने इसलिए भी मदद बंद किया क्योंकि पाकिस्तान आतंक को पालता पोसता है, पालन पोषण पाकिस्तान करता है आतंकवाद का, आतंकियों के लिए स्वर्ग पाकिस्तान को माना जाता है। और इसीलिए भूले नहीं, एफएटीएफ की जो लिस्ट थी उसमें ब्लैक लिस्ट होने का खतरा लगातार पाकिस्तान पर रहा और एक लंबे अरसे तक पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में रहा। बल्कि मुझे कहना चाहिए अगर पिछले डेढ़ दशक की बात की जाए तो पाकिस्तान एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से अंदर और बाहर आता रहा है, मेहमान की तरह बाहर आता है और फिर अपने कर्मों की वजह से, कुकर्म मुझे कहना चाहिए, वापस उसे ग्रे लिस्ट में जाना पड़ता है। बहुत बहुत शुक्रिया संजीव उनियाल जी हमारे इस डिस्कशन का हिस्सा बनने के लिए।